हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप सभी लोग? मैं शालू शर्मा आप लोगों का स्वागत करती हूँ study 24 official group में और न्यू वैकेंसीज के साथ आज आप लोगों के सामने हाजिर हूँ। दोस्तों, जैसा कि आप लोगों ने टाइटल में देखा है, आज की वैकेंसीज किन के बारे में है। जी हाँ दोस्तों, आज की हमारी वैकेंसीज लीगल वैकेंसीज हैं, because उनको हाई कोर्ट ने आउट किया है, that's why मैं उनको लीगल वैकेंसीज बोल रही हूँ। सो, दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले बोलना चाहूँगी कि अगर आप लोग गवर्नमेंट या कॉम्पिटिटिव एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप लोग हमसे जुड़ सकते हैं और आप लोग हमारे Telegram Channel से जुड़ना ना भूलें, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। और अगर आप लोग हमारे चैनल पे न्यू हैं तो उसको SUBSCRIBE करना ना भूलें। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको फुल डिटेल में बताने वाली हूँ कि हाई कोर्ट ने कौन-कौन सी वैकेंसीज निकाली हैं, किस किस तरह से उन्हें फिल करना है, लास्ट डेट क्या है एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट करने की और सिलेक्शन प्रोसीजर क्या रहने वाला है, सब कुछ बताऊंगी। सो दोस्तों, आप लोग वीडियो में लास्ट तक बने रहें सो that आपका कोई भी पॉइंट मिस ना होने पाए। सो आइए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ये देखिए दोस्तों, जैसा कि आप लोग अपनी स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, आज की जो वैकेंसीज है उन्हें हाई कोर्ट ने आउट किया है और जो हाई कोर्ट है वो छत्तीसगढ़ का है। जी हाँ दोस्तों, छत्तीसगढ़ से इन वैकेंसीज को आउट किया गया है। और ये जो वैकेंसीज़ हैं वो ग्रुप डी की वैकेंसीज़ हैं, जिसमें अगर हम बात कर लें पोस्ट की तो दोस्तों ये देखिए, सफाई कर्मचारी, कुक, मालिक, चौकीदार, electrician, plumber, driver, pantry staff, pump attendant, इन इन पोस्ट के लिए वैकेंसीज को आउट किया गया है। और डेट अगर बात की जाए तो ये नोटिफिकेशन 26 मई को आउट किया गया था और जो लास्ट डेट है अप्लाई करने के लिए वो है 26 जून। और बात कर लेते हैं आगे नोटिफिकेशन में बढ़ते हुए कि रिजर्वेशन अगर प्रोवाइडेड है तो कितना है और कितनी पोस्ट के लिए दिया गया है। सो फर्स्ट ऑफ ऑल तो आपको मैं पोस्ट के नेम बता चुकी हूँ पहले ही, ग्रुप डी की वैकेंसीज हैं और ये सारी पोस्ट है उनके। और उसके अलावा अगर हम बात करें सैलरी की तो यहाँ पे मेंशन है कि कलेक्टर के थ्रू जो टाइम टू टाइम यहाँ पे लिमिटेड सैलरी दी जाती है वो ही इनको मिलेगी। और अगर हम बात करें नंबर ऑफ वैकेंसीज़ की तो 54 वैकेंसीज़ यहाँ पे आउट की गई हैं। और ये वैकेंसीज़ जो हैं दोस्तों, ये डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज में डिवाइड भी की गई हैं। तो ये है अनरिजर्व कैटेगरी, ये है एस सी, एस टी और ओ बी सी के लिए, और हर कैटेगरी में फीमेल्स के लिए भी रिजर्वेशन प्रोवाइड किया गया है। साथ ही साथ डिसेबल लोगों के लिए भी यहाँ पे रिजर्वेशन दिया गया है। शैक्षणिक योग्यता यानी कि एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें तो यहाँ पे एट्थ पास होना ज़रूरी है किसी भी रिकॉग्नाइज्ड बोर्ड या स्कूल से फ्रेंड्स। सो आइए वीडियो में आगे बढ़ते हुए देखते हैं। यहाँ कुछ नोट दे रखे हैं कि जो नंबर ऑफ वैकेंसीज हैं उनको घटाया बढ़ा सकते हैं, यानी कि इंक्रीज या डिक्रीज कर सकते हैं। इसके अलावा इस वैकेंसीज के रिगार्डिंग कुछ भी डिसीज़न होगा तो वो दिल्ली के सुप्रीम कोर्ट के आदेश जो है उसके अंडर होगा, यानी कि सारी प्रोसीजर को वही हैंडल हैंडल करेंगे। इसके अलावा जो भी अदर कैंडिडेट है छत्तीसगढ़ से अलग, उन लोगों को बेशक वो डिफरेंट कैटेगरी के हों, यहाँ पे उनको एज अ you are यानी कि अनरिजर्व कैटेगरी के रूप में ही ट्रीट किया जाएगा। जो ओबीसी कैंडिडेट्स होंगे अदर बैकवर्ड कास्ट के, वो क्रीमो लेयर के अंडर नहीं आने चाहिए। फीमेल्स के लिए भी यहाँ पर वो आरक्षण दे रखा है, लेकिन वो केवल छत्तीसगढ़ की नेटिव होनी चाहिए, यानी कि छत्तीसगढ़ की स्थायी निवासी हों, उन्हीं को यहाँ पे रिजर्वेशन प्रोवाइड किया गया है। और अगर बात कर ले दिव्यांग अभ्यर्थी की, यानी कि डिसेबल लोगों की, तो उनकी डिसेबिलिटी 40% से कम नहीं होनी चाहिए, तभी उनको रिजर्वेशन का लाभ मिल पाएगा। दोस्तों यहाँ पर लिखा गया है कि जो भी कैंडिडेट है उनको अपनी जो शैक्षणिक योग्यता एट्थ क्लास के साथ साथ उनको एक शपथ पत्र भी देना होगा दोस्तों। और ये जो अनरिजर्व कैटेगरी और ओबीसी वालों को शपथ पत्र के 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 निर्धारित मतलब जो शपथ पत्र होगा उनका, उसके ऊपर पाँच, दस, बीस या पचास जितने की भी हो, जितना मतलब उनके लिए सूटेबल हो, एक स्टैंप लगाना ज़रूरी है और फिर उसको नोटरी से सत्यापित करवा के यानी कि अटैच करा के सबमिट कराना होगा। ये तो बात हुई यूआर और ओबीसी के लिए, लेकिन एससी और एसटी वालों को वहाँ पे स्टैम्प लगाने की ज़रूरत नहीं है। वो शपथ पत्र के का जो मतलब उनका जो नोटिफिकेशन है या शपथ पत्र के रूप में वो एक सिंपल कागज़ भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन उसको नोटरी से अटैच कराना ज़रूरी है। उनको मतलब यहाँ पे स्टैम्प की ज़रूरत नहीं है वेस्ट करने की, पैसे लगाने की। यहाँ पे ये चीज़ इसको मेंशन किया गया है फ्रेंड्स। सो आइए अब और देखते वीडियो में क्या दे रखा है। यहाँ पे दोस्तों लिखा हुआ है कि अगर वो लोग ये शपथ पत्र नहीं देंगे तो उनका जो एप्लीकेशन है, फॉर्म है, उसको निरस्त कर दिया जाएगा। ये आप लोगों के सामने यहाँ पे मेंशन कर रखा है, तो ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है देना। इसके अलावा अगर वो इसके संदर्भ में रिगार्डिंग शपथ पत्र के बारे में कुछ झूठ बोल देते हैं या गलत शपथ पत्र दे देते हैं तो वही उसके विरुद्ध दंडात्मक कार्रवाई की जाएगी, यानी कि उसके लिए उनको पनिश किया जाएगा। और साथ के साथ यहाँ पे लिखा हुआ है कि जो आपको पता ही हमेशा लिखा जाता है कि जब भी फॉर्म फिल करें तो कुछ भी असत्य या अपूर्ण चीज़ ना दें, या फॉल्स चीज़ दे दिया, इनकम्प्लीट फिल कर दिया, तो ऐसे केस में भी आपको पता है जो एप्लीकेशन फॉर्म है उसको रिजेक्ट कर दिया जाता है। और अगर बेशक किसी को कैंडिडेट को नियुक्त कर लिया गया, मतलब उन्हें अपॉइंट कर लिया गया, और अगर उसके बाद इस चीज़ का पता लगता है तो उन्हें वहीं के वहीं टर्मिनेट कर दिया जाएगा। कुछ अलग यहाँ पे और कंडीशंस रखी हुई हैं, वो भी मैं आपको बता देता हूँ। रिजर्वेशन दे रखा है तो है ही। अब एज रिलैक्सेशन की बात करते हैं तो ऑब्वियस सी बात है कैंडिडेट तो इंडियन होने ही चाहिए। इसके अलावा जिनकी एज है वो अट्ठारह से कम ना हो और तीस से ज़्यादा ना हो, ये चीज़ यहाँ मेंशन है। और जो छत्तीसगढ़ के लोग हैं उनके लिए अधिकतम जो लिमिट रखी गई है वो है फोर्टी ईयर्स। और अगर बात करें डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज के रिलैक्सेशन की, जो छत्तीसगढ़ की जो अनुसूचित जाति है यानी कि एस सी, एस टी और ओ बी सी, उनको फाइव ईयर का रिलैक्सेशन मिला है। फीमेल्स को मिला है टेन ईयर का, जो कि वहीं की नेटिव होनी चाहिए। और इसके अलावा हम जो अलग हैं टेम्प्रेरी या परमानेंट वहाँ के जो वर्कर हैं कर्मचारी, उन्हें फाइव ईयर का रिलैक्सेशन मिला है, लेकिन किसी भी कंडीशन में फोर्टी फाइव से ऊपर एज नहीं जानी चाहिए। ये चीज़ यहाँ पर मेंशन किया गया है दोस्तों। इसके अलावा यहाँ पे लिखा गया है कि जो भी रिलैक्सेशन के लिए सर्टिफिकेट्स दिए जाएंगे, चाहे वो अनुसूचित जाति यानी S C, S C, O B C किसी के भी हों, उनमें उनको जो है गवर्नमेंट अथॉरिटी के थ्रू वो इशू होने चाहिए, तभी उनको यहाँ पे वैलिड माना जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, ये चीज़ यहाँ पे मेंशन कर दी गई है। इसके अलावा यहाँ पे लिखा गया है कि जो भी एप्लीकेंट होगा उनका मोरल कैरेक्टर, फिजिकली मेंटली वो फिट होने ज़रूरी हैं। और यहाँ पे कुछ और भी कंडीशंस हैं, वो आप लोग रीड आउट कर लीजिए, जैसे कि एक से अधिक पति या पत्नी ना हो, अदरवाइज़ उन्हें नहीं मिलेगा अपॉइंटमेंट या जो भी है वो एप्लीकेबल करने अप्लाई करने के लिए लायक नहीं है। इसके अलावा यहाँ पे और भी चीज़ें दे रखी हैं कि पीछे से उनका बैकग्राउंड बिल्कुल सही होना चाहिए, कोई आपराधिक उनका पीछे से बैकग्राउंड नहीं होना चाहिए कि पिछले भूतकाल में उन्हें किसी प्रकार की कोई सज़ा मिली गई मिली हुई हो, तो ऐसे में भी वो फॉर्म फिल नहीं कर सकते हैं। ये चीज़ यहाँ पे मेंशन कर रखी है दोस्तों। इसके अलावा यहाँ पे और भी चीज़ें दे रखी हैं कि ये भी आपका आवेदन पत्र यानी कि एप्लीकेशन फॉर्म है, उसके साथ साथ जो भी एट की आप मार्कशीट लगाएंगे और जो भी आपके प्रूफ हैं, एज डी ओ बी का जो प्रूफ है, ये सभी चीज़ों के साथ साथ इन सबको तो सेल्फ अटेस्ट करना ही है। इसके साथ साथ इन सबको एक लिफाफे में बंद करके उस ऊपर उसके एनवेलप के ऊपर लिखना है आकस्मिकता निधि से वेतन पाने वाले चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी, ये लिखना ज़रूरी है। और उसके ऊपर आपको यहाँ पे एड्रेस दे रखा है, ये रजिस्ट्रार जनरल छत्तीसगढ़ उच्च न्यायालय बोदरी बिलासगढ़ सॉरी बिलासपुर छत्तीसगढ़, और पिन नंबर दे रखा है। यहाँ पर आपको उस चीज़ को पोस्ट कर देना है। तो यहाँ पे ऑफलाइन मोड के थ्रू आपको अप्लाई करना है दोस्तों। लास्ट डेट हम आपको पहले ही बता चुके हैं, छब्बीस जून है दोस्तों। और ऐसे अभ्यर्थी, हाँ यहाँ पे लिख रखा है कि कुछ ऐसे कैंडिडेट होते हैं जो पहले से ही गवर्नमेंट या सेमी गवर्नमेंट ऑटोनॉमस बॉडी में वर्क कर रहे होते हैं, तो उन लोगों को अपने प्रेजेंट एम्प्लॉयर से एन ओ सी लाना ज़रूरी है, तभी वो अप्लाई कर सकते हैं, अदरवाइज़ वो अप्लाई नहीं कर सकते हैं दोस्तों। और यहाँ पे और भी चीज़ें मेंशन कर रखी हैं कि अगर आप लोग जितने भी कैंडिडेट हैं, अगर आप लोगों ने उस अपने एप्लीकेशन फॉर्म पे हस्ताक्षर नहीं किए, it mean science नहीं की, साइन नहीं किया है, तो भी उसको रिजेक्ट कर दिया जाएगा, माना नहीं जाएगा। ये और लिखा भी है बिना हस्ताक्षर के प्राप्त आवेदन पत्र पर कोई विचार नहीं किया जाएगा। यानी कि फॉर्म फिल करें, बेशक छोटे लेवल के या बड़े लेवल के, जॉब तो जॉब है, तो उसको प्रॉपरली हर तरीके से फिल करना। ये नहीं कि भाई ये तो ग्रुप डी की है तो इसमें क्या फ़र्क पड़ता है, ये करो या ना करो, ऐसा नहीं है दोस्तों। पहले ही हर चीज़ मेंशन है, सो प्रॉपरली आप फॉर्म फिल करें। <clears throat> सॉरी।
उसे अच्छे से देखें, उसके बाद ही आप फॉर्म फिल करें। यहाँ पे भी ये देख लीजिए लिखा हुआ है कि हर चीज़ सुनिश्चित कर लें कि हाँ आपके पास सारे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया हैं कि आप फॉर्म फिल कर सकते हैं कि नहीं, उसके बाद ही फॉर्म फिल करें। इसके अलावा जितने भी आप फॉर्म फिल करेंगे और आपका जो सिलेक्शन प्रोसीजर होगा कैंडिडेट का, उसके लिए एक कमेटी गठित की जाएगी, वो ही उसके बाद सिलेक्शन कर देगी कि कौन कौन कैंडिडेट को रखना है और किस किस कैंडिडेट को नहीं रखना, क्योंकि जितने भी कैंडिडेट्स होंगे फिर उनका एक स्किल टेस्ट किया जाएगा दोस्तों। स्किल टेस्ट के बाद ही रखा जाएगा कि कौन कौन से कैंडिडेट इस लायक हैं कि इनको अपॉइंट किया जाए और नहीं, क्योंकि स्किल टेस्ट के बाद एक मेरिट लिस्ट तैयार की जाएगी जो सिलेक्टेड कैंडिडेट्स उनमें से चूज़ किए जाएंगे, जैसा कि आप लोगों के सामने यहाँ पे मेंशन कर रखा है पॉइंट नंबर 18, 19 और 20 में। अब स्किल टेस्ट कब होगा दोस्तों, इसके लिए आप लोगों को टाइम टू टाइम यहाँ पर जो वेबसाइट दे रखी है यहाँ विजिट करते रहना है, ठीक है दोस्तों। और साथ ही साथ आप लोग भी जो अपना फ़ोन नंबर है, ईमेल आईडी देंगे वो भी बिल्कुल सही सही यहाँ पे मेंशन करें, सो that उनकी तरफ से अगर कोई मैसेज वगैरह आए तो आप लोगों को टाइम से पहुँच जाए, चाहे वो सिलेक्शन का हो या किसी भी चीज़ का हो। सो, यहाँ पे फ़िलहाल तो आप लोगों को वेबसाइट मेंशन कर रखी है, यहाँ पे आप लोग टाइम टू टाइम विजिट करते हैं, जिससे आपको स्किल टेस्ट के बारे में पता लग जाए कि स्किल टेस्ट कब होने वाला है, ठीक है दोस्तों। इसके अलावा यहाँ पे और भी चीज़ें मेंशन कर रखी हैं कि कौशल परीक्षा में सम्मिलित होने वाले अवसर उपलब्ध कराने का अर्थ, अर्थ कदापि नहीं है कि आवेदक का अर्ह योग्य मान लिया, यानी कि जो भी सिलेक्शन किया जाएगा किसी भी कैंडिडेट को स्किल के लिए टेस्ट के लिए अप्लाई कर, मतलब उसको जो एप्लीकेशन फॉर्म देख लिए उनके बाद उनको स्किल टेस्ट के लिए बुलाया जाए तो इसका मतलब ये नहीं कि वो सिलेक्ट कर लिए गए, ये चीज़ यहाँ पे मेंशन की गई है। स्किल टेस्ट के बाद मेरिट लिस्ट होगी, उसके बाद सिलेक्ट किया जाएगा कैंडिडेट को दोस्तों। इसके अलावा यहाँ पे देख लीजिए सारा जो कंट्रोल है वो कोर्ट के अंडर में होगा। इसके यहाँ पे लिख रखा है कि किसी यह विज्ञप्ति बिना किसी कारण बताए किसी भी समय, यानी कि अगर उनको लग रहा है कि इस वैकेंसी की अब जरूरत नहीं है तो उसको वो हटा भी सकते हैं इस एडवर्टाइजमेंट को। सो जो फुल कंट्रोल है दोस्तों वो हमारे हाई कोर्ट के हाथ में, जो कि छत्तीसगढ़ है, जो, जो कि आगे वर्क कर रहा है सुप्रीम कोर्ट जो दिल्ली है उसके अंडर में, ठीक है दोस्तों। इसके अलावा यहाँ लिख रखा है कि अगर आपने कुछ गलत इन्फॉर्मेशन दे रखी है, त्रुटिपूर्ण या पूर्ण जानकारी, जैसा कि आप जानते हो पहले ही बताया है, तो इस के, केस में भी आपका जो आवेदन है उसको निरस्त कर दिया जाएगा, यानी कि एप्लीकेशन फॉर्म को आपका आपको डिस्क्वालीफाई कर देंगे, एप्लीकेशन फॉर्म को आपके रिजेक्ट कर दिया जाएगा। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, देखते हैं और क्या दे रखा है इस नोटिफिकेशन में। हाँ जी, देख लीजिए दोस्तों, यहाँ पे दे रखा है कि ये सारी चीज़ें तो पॉइंट्स हैं जिन पे आपको ज़रूर ध्यान देना है फॉर्म भरते वक्त। इसके अलावा एक परफॉर्मा दे रखा है एप्लीकेशन फॉर्म का, जब आप फॉर्म फिल करें तो इसको फिल करना है आपको अच्छे से, प्रिंट आउट निकालने हैं, इसको फिल करें और उसके साथ साथ आपको जो डॉक्यूमेंट्स हैं, ये देख लीजिए घोषणा पत्र भी है, इसको आपको फिल करके देना है। और जो अभी आपको मैंने एड्रेस बताया था उसके ऊपर एनवेलप में डाल के ये सब चीज़ें आपको पोस्ट कर देनी है। ये देख लीजिए शपथ पत्र जिसकी मैं बात करी थी, ये ज़रूरी है देना। अगर आपने ये नहीं दिया तो आपकी बाकी चीज़ें देना वेस्ट हो जाएगा दोस्तों। तो इट इज़ मस्ट, ये देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है दोस्तों। और साथ ही साथ इसका सत्यापन नीचे दे रखा है, तो इस शपथ पत्र साथ के साथ एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ दे रखा है, आप इसको अच्छे से रीड आउट कर लेंगे, अच्छे से भरें, जो जो चीज़ें मांगी गई हैं वो सब चीज़ें आपको इसमें डाल के, एनवेलप में डाल के जो एड्रेस बताया वहाँ पे देना है। तो दोस्तों ये तो हुआ इस वीडियो के बारे में, मैंने आपको फुल डिटेल में बताया था जो जो चीज़ें यहाँ पे मेंशन हैं। सो अगर आप लोगों के क्वालिफिकेशंस इसके अकॉर्डिंग है और अगर आप लोग इंटरेस्टेड हो तो दोस्तों फॉर्म फिल ज़रूर करें। सो इस वीडियो में इतना ही। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, आप इसे लाइक और शेयर करेंगे। अब मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगी न्यू वैकेंसी के साथ दोस्तों। तब तक के लिए आप लोग अपना ध्यान रखें। Take care friends, bye bye, see you in the next video.